नमस्कार प्रिय बच्चों, अभी तक हम आपकी द्रुत पठन की पुस्तक भारत की खोज पढ़ रहे थे। उसका द्वितीय अध्याय हम पूर्ण कर चुके हैं। अब हम आपकी वसंत, जो कि आपकी मुख्य पाठ्य पुस्तक है, इसका पांचवा अध्याय प्रारंभ करेंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं, शीर्षक है चिट्ठियों की अनूठी दुनिया। इसके लेखक हैं अरविंद कुमार सिंह। अच्छा, शीर्षक से ही बेटा आपको समझ में आ रहा होगा कि आज हम किस चीज़ के बारे में पढ़ने वाले हैं। हाँ, बिल्कुल सही, आज हम पढ़ेंगे चिट्ठियों के बारे में। चिट्ठियाँ, जिन्हें आप लेटर भी कहते हैं, ख़त कहते हैं, और भी उन्हें विभिन्न नामों से जाना जाता है। और चिट्ठियों से ऐसा भी नहीं है कि आप में से कोई ऐसा बच्चा होगा जो परिचित ना हो। हाँ, तो ये तो सबको पता है चिट्ठियाँ कौन लाता है। हाँ, सोचिए, बिल्कुल सही, चिट्ठियाँ लेके आता है डाकिया। ये आप एक फ़ोटो देख रहे हैं, इसमें इसमें आप देखिए एक औरत जो है दरवाजे पर खड़ी है और डाकिया उन्हें पत्र दे रहा है। भले ही वर्तमान समय में चिट्ठियों का इतना महत्व ना रहा हो, जैसे कि आजकल आप एसएमएस कर देते हैं और व्हाट्सएप मैसेज भेज देते हैं, फैक्स है, आपके टेलीफोन है, लेकिन चाहे जो भी हो, चिट्ठियों का महत्व आज भी निर्विवाद है। तो इस लेख में लेखक ने चिट्ठियों की अनूठी दुनिया के बारे में वर्णन कर ये बताना चाहा है कि भले ही संचार साधनों में दिन प्रतिदिन वृद्धि हो रही है, लेकिन चिट्ठियों की दुनिया ही निराली है। फैक्स है, एसएमएस, दूरभाष, ईमेल कितना भी अपना प्रभुत्व जमा ले, लेकिन चिट्ठियाँ सर्वश्रेष्ठ ही रहेगी। तो हम पाठ प्रारंभ करें। बिल्कुल, अब आपका ध्यान पाठ पे होना चाहिए। देखिए बेटा, पत्रों की दुनिया भी अजीबो-गरीब है। अजीबो-गरीब मतलब निराली है और उसकी उपयोगिता हमेशा से बनी रही है। पत्र जो काम कर सकते हैं वह संचार का आधुनिकतम साधन नहीं कर सकता। मतलब जो आधुनिक साधन है वो संचार के, वो काम नहीं कर सकते। पत्र जैसा संतोष फ़ोन या एसएमएस का संदेश कहाँ दे सकता है। मतलब जो संतोष हमें पत्र को पढ़ कर के प्राप्त होता है, वैसा संतोष हमें एसएमएस या जो फ़ोन पे बात करके नहीं मिलता है। पत्र एक नया सिलसिला शुरू करते हैं और राजनीति, साहित्य और कला के क्षेत्रों में तमाम विवाद और नई घटनाओं की जड़ भी पत्र ही होते हैं। इसका मतलब क्या हुआ? हाँ, बिल्कुल सही कि केवल जीवन का ऐसा नहीं है कि हमारे व्यक्तिगत जीवन में ही पत्रों का महत्व है। कहने का अर्थ यह है कि जीवन का कोई भी क्षेत्र हो, वह पत्रों से अछूता नहीं है। दुनिया का तमाम साहित्य पत्रों पर केंद्रित है और मानव सभ्यता के विकास में इन पत्रों ने अनूठी भूमिका निभाई है। मानव सभ्यता मतलब जब से सृष्टि प्रारंभ हुई है और मनुष्य ने अपने सभ्य बनने की ओर, सुसंस्कृत बनने की ओर कदम बढ़ाए हैं, तभी से जो है पत्रों का सिलसिला शुरू हो गया है। वहाँ संदेश वाहन का जो कार्य था वो कुछ अलग रूपों में था और वो परिष्कृत होते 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 आज वर्तमान स्थिति में पहुँच गया है। अच्छा, देखिए आगे, पत्रों का भाव सब जगह एक सा है, भले ही उनका नाम अलग अलग हो, जैसे मैंने बताया। और यहाँ भी देखिए, पत्र को उर्दू में क्या कहेंगे? खत। अधोरेखांकित कीजिए बेटा इसे। पत्र को उर्दू में कहेंगे खत, संस्कृत में पत्र, कन्नड़ में कागद, तेलुगु में उत्तरम, जाबू और लेख तथा तमिल में कहते हैं कड़ित। तो ये पूरा आपको अधोरेखांकित कर लेना है। पत्र यादों को सहेज कर रखते हैं, इसमें किसी को कोई संदेह नहीं है। हर एक की अपनी पत्र लेखन कला है और एक एक और हर एक के पत्रों का अपना दायरा। कहने का मतलब पत्र को लिखना भी अपने आप में एक कला है। ऐसे ही पत्र नहीं लिखा जाता है। एक पत्र होता है जिसे हम पढ़ते पढ़ते बिल्कुल एकदम जुड़ जाते हैं उससे और हम जो है उसे छोड़ना नहीं चाहते। तो ये एक कला ही तो हुई। दुनिया भर में रोज करोड़ों पत्र एक दूसरे को तलाशते तमाम ठिकानों तक पहुँचते हैं। भारत में ही रोज साढ़े चार करोड़ चिट्ठियाँ डाक में डाली जाती है। सोचिए कितनी, साढ़े चार करोड़ चिट्ठियाँ, ये तो बहुत ज़्यादा हो गई है, है ना? जो साबित करती है कि पत्र कितनी अहमियत रखते हैं। मतलब इतनी संख्या को देख करके आप अनुमान लगा सकते हैं कि चिट्ठियों का, पत्रों का महत्व कितना अधिक है। अब एक हम बात करें, जैसे हमारे बॉर्डर पे हमारे जो सैनिक देश की रक्षा के लिए तैनात है, वहाँ अगर हमारा फ़ोन और जो संचार के जो दूसरे साधन है उससे संपर्क नहीं होता, लेकिन उनके घर वाले उनको चिट्ठियाँ लिखते हैं, वो भी अपने घर पर चिट्ठी भेजते हैं, तो उसी के द्वारा अपनी कुशलक्षेम उनके द्वारा भेजी जाती है, अपने हर तरह के सुख दुख के सारे समाचार भेजे जाते हैं। तो ये चिट्ठियों का ही महत्व है बेटा, जो दोनों पक्षों को जोड़ करके रखती है। आगे देखिए, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने सन उन्नीस सौ तिरपन में सही कहा था कि हजारों सालों तक संचार का साधन केवल हरकारे, हरकारे होते हैं जो एक स्थान से दूसरे स्थान तक पत्रों को लेकर के जाते हैं ना, या फिर तेज घोड़े रहे, उसके बाद पहिए आए। पहिए आए मतलब जो संचार के साधन है, जो आपके आवागमन के साधन है, वो विकसित हुए।
पहिए आए पर रेलवे और तार से भारी बदलाव आया। तार ने रेलों से भी तेज गति से संवाद पहुँचाने का सिलसिला शुरू किया। अब टेलीफोन, वायरलेस और आगे रेडार जो है दुनिया को बदल रहा है। तो बेटा ये एक यात्रा है कि कैसे जो संदेश वाहन के जो साधन है वो परिष्कृत से परिष्कृत होते ही चले जा रहे हैं। आज वो स्थिति नहीं है जो आज से हज़ारों साल पहले थी। आज से सौ दो सौ साल पहले की स्थिति भी जो है अब नहीं रही है। अब संचार के साधन बड़े द्रुत गति के हो गए हैं। धन्यवाद बेटा।